लोग जरन शक्ति पाटी यानि के लजेपी में चाचा भतीजे के बीच का जगड़ा इतना बढ़ गया है कि पाटी तूट के कगार पर पहुँच गई है अपनी ही पाटी में अकेले पड़ चुके हैं चिराग पास्वान आज प्रेस कॉंफरेंस करने वाले हैं उन्हें चाचा पशुपती पारस गुट दे रश्ट्रे अध्यक्ष के पत से हटा दिया है वहीं चिराग ने पारस समेथ पांचो सान सदों को पार्टी से निश्का सित कर दिया है चिराग पास्वान के खिलाव बगावत की जो चिंगारी पार्टी के भीतर से उठी वो अब आग बनकर धधक रही है विरोधी धड़ा और पास्वान के समर्था कामने सामने आ गए हैं और सियासत की सीधी लड़ाई फ़लक तक आ गई है पटना में ये हंगामा उस राम विलास पास्वान की पार्टी के दफ्तर पर हो रहा है जिसे राजनीत का सबसे बड़ा मौसम वैज्ञानिक माना जाता था लेकिन उनके बेटे चिराग पास्वान घर से ही उठे सियासी तापमान को नहीं भाप पाए और चाचा ने उन्हें अब पार्टी में पूरी तरह से किनारे लगा दिया है पहले चिराग को संसदी दलके नेता के पद उसे हटाया गया और अब उनसे पार्टी अध्यक्ष पद भी छील लिया गया एक ब्धि एक पद के संभीधान का नियम का पालन करते हुए स्री चिराग पास्वान जी को राश्ट्रिय अध्यक्ष के पस से आज हटाया जाता है दलके वर्य राश्ट्रिय उपाध्यक्ष सूरज सिंग और सूरज भान सिंग जो पार्टी के सांसद भी रहे हैं उनको राष्ट्रिय कार्षकार्णी ने आज राष्ट्रिय कार्षकारी अध्यक्ष मन्वनित किया है। चिराग से पार्टी अध्यक्ष का पद छीना गया तो उनके समर्थक इस अपमान को सह नहीं पाए। और पटना में लज़ेपी दफ्तर के बाहर पहुँचकर हंगामा करने लगे। लोग जनसक्ती पार्टी में मचे बवाल के बाद आज चिराग पास्वान के समर्थक जो हैं वो पतना में लोग जनसक्ती पार्टी के दफ्तर में यहां अंदर घुस गए हैं और यहां देख सकते हैं जो पाचों सांसद हैं लज़ेपी के उनकी तस्वीरों को यहां पर ज पोद दी गई कारकरता घुस्से में हैं और चिराग के खलाफ साजिश के पीछे नितीश कुमार का हाथ बता रहे हैं जदियू के बहकावे में आकर करके और जदियू नितीश कुमार ने जो काम किया लनन सिंग का साथ ले करके और पार्टी और परिवार के दौरा एक बेटा समान जो थे पशुपती के बेटा समान चिराग पासवान उन पर पीट में खंजर और कटपा विविशन बरने का काम किया है चाचा भतीजा की जंग के स्क्रिप्ट तो उस समय लिखनी शुरू हो गई थी जब राम मिलास पासवान ने अपने बेटे चिराग को पार्टी की कमान सौप दी थी आग में घी तब पड़ा जब चिराग ने विधान सभा चुनाओ में जेडियू के खिलास चुनाओ लड़ने का फैसला कर लिया पशुपती पारस इस फैसले से आहत थे तो वहीं जेडियू भात में थी मौका मिला तो चाचा ने पार्टी में तक्ष्टा पलट कर दिया चिराग अपनों से घीरे तो कॉंग्रेस और आरजेडी इसे बड़े मौके के रूप में देखने लगी और चिराग को साथ हाकर लड़ाई लड़ने की पेश्वश कर दी इस तरह से लोगों ने उनको खंजर भोका है चिराग पासवान के पीट में लोग का एक ही बात कहना है कि तेजसी प्रसाथ जादों नौजवान है और चिराग पासवान नौजवान है दोनों आदमी कदद से कदद मिला कर आगे की राजीची करें लिहार की राजीची चेजसी प्रसाथ जादों को मुझमज़ी बनाने में मदद करें और वो केदद की राजीची करें मैं समझता हूँ चिराग पासवान राम बिलास पासवान जी के विरासत की उत्तर धिकारी है भले ही उनके एमपी उनसे तूटके चले गए लेकिन जिन लोगों ने ये साजी सुनके खिलाप उनके पार्टी की खिलाप किया है ये वक्त का तकाजा है उन्हें कॉंगरस आर्जेटी से हाथ में लाना चाहिए पार्टी में अकेले पर चुगे चिराग पासवान अभी चुप है कल प्रेस को अन्फरेंस करके वो पार्टी में उठे इस घमासान की परते खोलेंगे शायद तब ये सामने आ सके कि आखिर लजेपी में चिराग के तखता पलट का असल सूत्रधार कौन है पटना से रोहित सिंग के साथ हिमांशु मिश्रा दिल्ली आज तब